गुड मॉर्निंग बच्चों 6.4 में आ गए आज हम, और आज हम दूसरी तरीके से स्क्वायर रूट ढूंढना सीखेंगे। पहले हमने फैक्टराइजेशन मेथड से सीखा था, वो कंटिन्यूसली डिवाइड करते करते हमको जो जोड़ी में नंबर मिला, मतलब जिसका पैर में नंबर मिला, उसको एक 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 करके हमने उसका स्क्वायर रूट निकाला। तो ये वाली एक्सरसाइज में मोस्टली ये हमको स्क्वायर रूट ढूंढना है, वो भी फैक्टराइजेशन मेथड से नहीं, कोई दूसरे मेथड से। तो ये मेथड में हम स्टार्ट करेंगे, कैसे करते हैं। तो पहले तो ये टू थ्री ज़ीरो फोर, तो राइट हैंड साइड से यूनिट से स्टार्ट करके हम दो दो का जोड़ा बनाएंगे, ठीक है। ये पहला स्टेप है, दो दो का पैर बनाएंगे, जोड़ा बनाएंगे। फिर बाद में ये डिवाइडिंग स्टार्ट करेंगे और 20 में फर्स्ट स्क्वायर कौन सा आएगा वो देखेंगे। तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ओके, तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। अभी फोर फोर ज़ा सिक्सटीन यहाँ पे आ गया और ये वाला फोर यहाँ रख के हम एट ऐड कर देंगे, ओके। अभी इसको हम माइनस कर देंगे तो चार और तीन सेवन हंड्रेड एंड फोर। अभी ये जोड़ा पूरा एक साथ में उतरेगा। अभी ये यहाँ पे ऐसा कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करेंगे कि डायरेक्टली आपको 704 मिल जाए। तो एक पॉसिबिलिटी बनती है 8 की। देखिए दो की पीछे चार है तो मल्टीप्लिकेशन टू टू ज़ा फोर करेंगे, लेकिन एट टू ज़ा सिक्सटीन होगा तो 160 के करीब आंसर आएगा, तो वो पॉसिबिलिटी चली गई। अभी दूसरी पॉसिबिलिटी बनती है 8 की, तो पहले हम 8 से ट्राई करते हैं। एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, कैरी सिक्स, एट एट ज़ा sixty four plus six seven hundred and four. तो यहाँ पे सेवन हंड्रेड एंड फोर लगाएंगे, ये जीरो जीरो आ जाएगा और ये वाला 8 यहाँ पे लगाएंगे, तो ये 48 हमारा स्क्वायर रूट है इसका। देखना है आपको, तो चलो देख लेते हैं। 48 मल्टीप्लाई बाई 48 तो ज़ीरो फोर एट जा थर्टी टू, कैरी थ्री, फोर फोर जा फोर फोर जा सिक्सटीन प्लस थ्री नाइनटीन और एट एट जा sixty four, carry six, six eight four जा thirty two, thirty two plus six thirty eight. तो ये हो गया फोर, ये हो गया ज़ीरो, नाइन प्लस थ्री ट्वेल्व, यहाँ से एक आया तो हो गया thirteen, twenty two three zero four. तो इस तरह से कुछ मेथड है इसकी। मेथड में सिर्फ इतना सीखना है कि जोड़ियाँ बनानी है, दो दो की कोई भी नंबर है इसकी दो दो जोड़ियाँ बनानी है, और जोड़ियाँ बनाने के बाद जब पहला स्टार्ट करना है ये, लेकिन इस तरफ से इस तरफ में स्टार्ट करना है तो पहला स्क्वायर ढूंढना है, या 23 में मिनिमम एक पहले दो का स्क्वायर ट्राई करो तो टू टू ज़ा फोर, तो नंबर 23 बहुत दूर पड़ जाता है। फिर बाद में थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो फिर भी नंबर बहुत दूर पड़ जाता है। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव लेंगे तो ट्वेंटी थ्री से बड़ा हो जाएगा, तो ट्वेंटी थ्री माइनस ट्वेंटी फाइव नहीं हो पाएगा, तो हम ले सकते हैं फोर। तो यहाँ पे फोर और फोर को ऐड करके एट रखना है, यहाँ वाले फोर को यहाँ शिफ्ट कर देना है, तो एक फोर हमको मिल गया। अभी दूसरा ढूंढना है कि दूसरा कैसे ढूंढे, तो ये फोर प्लस फोर एट लगा दिया यहाँ पे, और ये यहाँ पे अभी एक कैरेक्टर और ढूंढना है। वो कैसे ढूंढेंगे हम कि वन बाय वन चेक करेंगे कि कहाँ मल्टीप्लिकेशन से ये 704 ख़त्म हो जाता है। 704 ख़त्म हो गया तो हमारी खोज भी ख़त्म हो गई। सिक्सटी एट एट जा सेवन हंड्रेड एंड फोर आया तो हमारी खोज ख़त्म हो गई, हमारा आंसर आ गया 48। तो कुछ इस तरह से स्क्वायर रूट ढूंढना है हमें, ठीक है। ये मेथड है इसकी। जब डेसिमल का लोगे तब थोड़ा बार में थोड़ा राइट हैंड साइड से यूनिट्स, यहाँ पे जहाँ पे ये फुल नंबर है, मतलब जहाँ पे डेसिमल नहीं है तहाँ वहाँ पर बार हमेशा यूनिट साइड से लेना है, और जहाँ पे डेसिमल है वहाँ पे दो पार्ट है, मतलब एक फुल नंबर है एक डेसिमल पार्ट है, तो डेसिमल पार्ट में जोड़ा राइट हैंड साइड से काउंट करना है, ठीक है। बस उतना ही चेंज है ये और ये में। अभी आगे बढ़ते हैं दो नंबर पे, फोर फोर एट नाइन, तो इसमें भी दो जोड़े बनेंगे। चलो चलते हैं। तो फर्स्ट नंबर सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स आएगा। थर्टी सिक्स में से क्या निकालेंगे हम, चार चार आठ, तो इधर आ गया एट एट नाइन। यहाँ पे एडिशन होगा सिक्स प्लस सिक्स का, तो यहाँ आ जाएगा ट्वेल्व। तो ट्वेल्व के साथ क्या मल्टीप्लाई करेंगे हम कि नाइन मिल जाए हमको। तो एक पॉसिबिलिटी थ्री है, तो थ्री वन ज़ा यहाँ पे हंड्रेड आएगा तो थ्री हंड्रेड आएगा, तो तीन वाली पॉसिबिलिटी निकल जाती है। अभी नाइन पीछे तो सेवन में ही आना है, तो सेवन से ट्राई करते हैं। सेवन सेवन जा forty nine, carry four, seven to जा fourteen, fourteen plus four eighteen, carry one, seven one जा सेवन, सेवन प्लस वन एट। तो ये सेवन यहाँ लगा दो और ये हमारा हो गया इस नंबर का स्क्वायर रूट। ओके, ये एक्सरसाइज एक्चुअली आपकी प्रैक्टिस के लिए दी हुई है, लेकिन कहाँ पे अगर आप फंस जाओ तो आप मेरा वीडियो देख लेना, नहीं तो आप प्रैक्टिस कर लो, जहाँ पे फंस जाओ वो देख लेना। 529 ये टिपिकल है जो हमने आगे किया हुआ है, लेकिन इसमें तीन है तो पहले ये दो जोड़ा बनेगा फिर एक बनेगा। यूनिट से स्टार्ट करना है हमेशा।
अभी फोर है तो टू टू ज़ा फोर, फोर यहाँ पे लिखो वन ट्वेंटी नाइन, तो यहाँ पे आ गया फोर। यहाँ पे ऐड करना है two plus two four, nine है तो थ्री कर दो फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, यहाँ पे आ गया ज़ीरो ज़ीरो और ये नंबर आ गया हमारा स्क्वायर रूट। अभी फाइव टू नाइन ख़त्म हो गया, एक छूट गया क्या? थ्री फोर एट वन छूट गया, पता नहीं। चलो थ्री टू पांचवा करते हैं, थ्री टू फोर नाइन। अभी ये भी दो दो जोड़े में बना लो। यहाँ पे सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स का काम नहीं है, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव वाला चलेगा। तो ये वाला फाइव प्लस फाइव यहाँ ऐड कर दो, टेन हो जाएगा। और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव तो यहाँ पे सेवन आएगा, तो ये हो जाएगा सेवन फोर्टी नाइन। तो यहाँ पे क्या मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे सेवन मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन हंड्रेड्स के करीब आता है, तो सेवन मल्टीप्लाई करना ठीक रहेगा। सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन एंड सेवन वन ज़ा सेवन, तो ये आंसर है हमारा फिफ्टी सेवन, ये इसका स्क्वायर रूट है। अभी आ जाते हैं छठे पर, सिक्स्थ पर, one three six nine, one three six nine. इसमें भी दो दो के जोड़े बना लो और यहाँ थ्री थ्री ज़ा नाइन कंफर्टेबल होगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन तो थर्टीन से बड़ा हो जाएगा, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन हमारा ठीक रहेगा। ये वाला थ्री प्लस थ्री ऐड कर लो, यहाँ पे आ जाएगा छः। अभी थ्री थ्री ज़ा नाइन है तो थर्टीन माइनस नाइन कितना होगा, फोर होगा, नंबर आ जाएगा यहाँ पे फोर सिक्सटी नाइन। अभी पहले तीन से ट्राई करो तो थ्री सिक्स ज़ा एटीन आता है, तो ये पॉसिबल नहीं है। सेवन से ट्राई करो तो सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, नंबर करीब पड़ता है, तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, कैरी फोर, सेवन सिक्स ज़ा forty two, forty two plus four forty six, तो ये हो गया नंबर थर्टी सेवन। अभी नंबर ले लेते हैं five seven seven six, seven number है फाइव सेवन सेवन सिक्स, दो दो का जोड़ा बना लेते हैं। और फिफ्टी सेवन है, फिफ्टी सेवन है तो एट एट जा सिक्सटी फोर ज़्यादा पड़ जाएगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन वो ठीक रहेगा। तो सात प्लस आठ, इसमें से बचे आठ, ये सेवन प्लस सेवन करना है, इस इधर ऐड करना है तो फोर्टीन आ जाएगा, इधर एट निकलेगा, एट सेवेंटी सिक्स आएगा। तो पिछले वाला नंबर छः है, तो छः में कहाँ पे आता है, एक छः पे आता है और एक आठ पे आता है। तो पहले सिक्स से ट्राई करते हैं, ठीक है, फिर बाद में सिक्स से नहीं होगा तो फोर से, फोर से आता है और सिक्स से आता है, फोर से बहुत दूर पड़ जाएगा तो सिक्स से ट्राई करते हैं। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स सिक्स जा thirty six, carry three, six four जा twenty four, twenty four plus three twenty seven, carry, carry two, six one जा सिक्स, सिक्स प्लस टू एट, तो नंबर है हमारा सेवेंटी सिक्स। अभी seven nine two one, problem number eight, problem number eight, seven, six point four exercise कर रहे हैं बंदे। ओके, ये दो पहले बार बना लो, सेवेंटी नाइन है तो सिक्स सिक्स जा सिक्सटी फोर, फिर एट एट जा, एट एट जा सिक्सटी फोर, फिर नाइन नाइन जा एटी वन, तो नाइन नाइन जा नहीं चलेगा, सिर्फ एट एट जा चलेगा, एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर छः और नौ कितना हो गया, नौ और छः पंद्रह, यहाँ से पंद्रह आ जाएगा, इक्कीस, तो आठ, एट प्लस एट सिक्सटीन। ओके, अभी नंबर देखते हैं कौन सा आएगा यहाँ पे, तो वन से तो चलना रहा, चलने से रहा क्योंकि वन हंड्रेड ही आएगा, तो सीधा नाइन से काम चला लेते हैं, नाइन वन ज़ा नाइन नाइन ज़ा एटी वन, यहाँ पे नाइन रखते हैं, <coughs> सॉरी नाइन नाइन ज़ा एटी वन और carry eight, eight nine six ज़ा fifty four, fifty four plus eight sixty two, six carry हो गया, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन प्लस सिक्स फिफ्टीन, तो हमारा काम हो गया, एटी नाइन हमारा नंबर है। अभी हम आ जाते हैं ये वाले नंबर पे, फाइव सेवेंटी सिक्स यानी problem number nine, problem number nine of six point four one that is five seventy six. ये तीन है तो ये दो का जोड़ा बनेगा, ये एक का जोड़ा बनेगा। अभी ये टू, टू ज़ा फोर, यहाँ पे फोर कर दो, four my five minus four one है, इसको ऐड करना है तो फोर आ जाएगा, ऊपर से सेवेंटी थ्री आ जाएगा। अभी तो थ्री कैसे लाए पीछे, हम्म, थ्री कैसे आएगा, कोई नंबर में थ्री नहीं आता है, फाइव सेवेंटी सिक्स है, अच्छा सिक्स है, कोई नंबर आता ही नहीं है थ्री। हाँ अभी सेवेंटी सिक्स है तो छः पे सिक्स पे पीछे कैसे लाए, तो एक तो है सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ये काम बनने से रहा, तो फोर से ले लेते हैं, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ओके ये काम चल जाएगा। फोर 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 ज़ा सिक्सटीन, फोर फोर ज़ा sixteen, carry one, four four ज़ा sixteen plus one seventeen, okay तो ट्वेंटी फोर ये हमारा स्क्वायर रूट है। अभी आ जाते हैं वन ज़ीरो टू फोर पर।
Problem number 10 of exercise 6.41। Problem number 10 है 1024। ये दो दो का जोड़ा होता है। अभी ये 10 है तो मिनिमम नंबर है थ्री थ्री ज़ा नाइन, यहाँ से एक आया, ये ऐड करना है, थ्री प्लस थ्री सिक्स है, यहाँ से आ गया 24। अभी सिक्स टू ज़ा टू से ही चलने वाला है तो टू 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 ज़ा फोर, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, थर्टी टू हमारा स्क्वायर रूट है। अभी 1024 किया, अभी 3136 करते हैं। अभी ये प्रॉब्लम नंबर 10 के बाद 11, 3136, ये दो दो के जोड़े में ले लेते हैं। चलो 31 है तो फोर फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी फाइव, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, तो सिक्स से रह-, चलने से रहा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव यहाँ से छः आएगा, यहाँ से छः आएगा, फाइव प्लस फाइव टेन है, तो सिक्स थर्टी सिक्स, सिक्स थर्टी सिक्स, तो यहाँ छः लगा लो, छः यहाँ छः लगा लो, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स, फिफ्टी सिक्स हो गया हमारा काम। नाइन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड तो बहुत ऑब्वियस है, थ्री ज़ीरो का है वो तो एकदम ऑब्वियस है, फिर भी हम करेंगे। 900, ये दो का जोड़ा, एक का जोड़ा, थ्री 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 ज़ा नाइन, सिक्स नाइन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, लेकिन यहाँ पे कुछ चलना नहीं है, लेकिन ज़ीरो तो चलेगा, ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, तो 30। तो ये हमारा वन ख़त्म होता है। अभी ख़त्म स्टार्ट करते हैं दो नंबर को। दो नंबर में करना क्या है वो देख लेते हैं, वही फाइंड आउट करना है विदाउट, इसमें कैलकुलेशन नहीं करना है, लेकिन find the number of digit in the square root. तो नंबर ऑफ डिजिट कितने मिलेंगे, जितने बार इतने नंबर ऑफ डिजिट मिलेंगे, और बार कितने मिलेंगे पेयर्स में बनाने हैं और यहाँ से बनाने हैं। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ये दो है, एक ही बार बनेगा इसका, तो इसमें एक ही डिजिट आएगा। इसमें तीन है, इसमें ये दो का और एक, ये दो बार बनेगा तो ये डिजिट दो आएंगे। यहाँ पर भी दो बार बनेगा, एक बार इसका, एक बार इसका, ये दो का, तो यहाँ पे दो डिजिट आएंगे। ये वाले में एक बार ये दो का, ये दो और ये दो, तीन बार बनने हैं तो ये तीन आएगा फिगर। यहाँ पे ये दो का बार बनेगा, ये दो का बार बनेगा, ये, तो ये तीन डिजिट आएंगे। बस क्वेश्चन इतना ही है। तो जितने बार इतने डिजिट, और बार हमेशा पेयर्स में बनाते हैं और डिजिट यूनिट के साइड से स्टार्ट करते हैं, और छिल्ले एक वन सिंगल बच जाता है तो एक पे बार लग जाता है।
अभी डेसिमल में हमेशा जो बार लगते हैं अलग-अलग लगते हैं, मतलब ये 2.56 है तो इसका बार अलग से लगेगा, इसका बार अलग से लगेगा, लेकिन इसका बार यहाँ से लगेगा, इस तरफ जाना है, इसका बार यहाँ से लगना है, इस तरफ जाना है, बस इतना सिर्फ याद रखना है। तो यहाँ 2 है तो वन वन ज़ा वन, टू, टू का काम ख़त्म, कहाँ से ख़त्म, पॉइंट फाइव सिक्स, टू आ गया यहाँ पे, तो सिक्स जा सिक्स जा, पॉइंट है, पॉइंट वाला हमने डाउन लिया है तो पॉइंट लगाएंगे। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स टू जा twelve, twelve plus third fifteen, one point five six खत्म, तो वन पॉइंट सिक्स हो गया। अभी seven point two nine, seven point two nine, तो इसका एक बार लगना है, इसका एक बार लगना है। तीन थ्री थ्री ज़ा नाइन तो नहीं चलेगा, टू टू ज़ा फोर से काम चला लेंगे, टू टू ज़ा फोर, यहाँ पे आएगा फोर, ये यहाँ पे आएगा टू टू ज़ा फोर और बढ़ जाएगा थ्री, ट्वेंटी नाइन ऊपर से बोरो कर लेते हैं और पीछे नाइन है तो नाइन में क्या चलेंगे, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, सेवन ही चलेंगे, पॉइंट पॉइंट चलना है लेकिन यहाँ पॉइंट नहीं लेंगे, सेवन लेंगे, तो सेवन सेवन जा forty nine, carry four, seven four जा twenty eight, twenty eight plus four thirty two, three point nine cancel हो गया, तो यहाँ पे रखेंगे टू पॉइंट सेवन। अभी fifty one point eight four, fifty one point eight four, तो ये दो बार, ये दो बार, चलो फिफ्टी वन है तो सेवन सेवन जा forty nine, seven plus seven forty one, fourteen, यहाँ सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, दो निकालो और एट फोर, तो, तो ये सिर्फ दो ही चलना है, फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, तो seven point two answer. Forty two point two five, point के बाद कभी फुल ट्वेंटी फाइव ऐसा नहीं बोलना है। फोर्टी टू पॉइंट टू फाइव, तो ये बार लगेगा, ये बार लगेगा, तो फोर्टी टू तो सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, तो सिक्स से काम चलाना पड़ेगा, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, यहाँ पे थर्टी सिक्स, चार दो छः, सिक्स पॉइंट टू फाइव, यहाँ पे सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व, तो फाइव से काम चलेगा, तो सिक्स पॉइंट फाइव इसका आंसर आएगा, five six point two five zero zero zero.
अभी तीन नंबर का आखिरी वाला 6.4, तीन नंबर का डेसिमल पॉइंट वाला आखिरी। तो यहाँ पे एक बार लगा, यहाँ पे एक बार लगा, ये फोर से चलेगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव से चलेगा तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव प्लस फाइव टेन, इसका काम ख़त्म, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो पाँच छः इकतीस, सिक्स काम ख़त्म, पॉइंट थर्टी सिक्स। तो यहाँ छः लगा लो तो five point six is your answer, क्योंकि ये इसको सिक्स के मल्टीप्लाई करने से सिक्स पॉइंट थर्टी सिक्स आ जाएगा, यहाँ जीरो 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 आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारा 6.1 का वन टू थ्री पार्ट ख़त्म होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे वाला हिस्सा लेंगे। Thank you very much.